दोस्तों आज एक और वीडियो लेकर आई हूँ मैं जन्मास में स्वेशल में कि हम लडू गोपाल जी की मूर्ती को घर में कैसे साफ कर सकते हैं और मैं कोई ज़्यादा केमिकल या कोई चीज यूज दी करूँगी मैं खाली इन निम्बू के साथ लडू गोपाल जी की मूर् तो पानी इसे इनको थोड़ा सा नहला लेंगे और यह निम्बू अब इनको घिसना शुरू करूंगी मैं इनके उपर ताकि यह जितना भी काला पन है यह खत्ब हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें कोई जादर कुछ करने की जोटनी आपको बस यह नीमगू ऐसे लेना है और ऐसे इनको पूरा उससे घिस देना है पांक-साथ मिनट इसे घिसेंगे पूरा ताकि यह अच्छे से साफ हो जाए और यह देखिए आपको परक दीक भी आओगा पहले में और अब में तो जहां-जहां काला पन जादा है महाँ पे इन्हें अच्छे से घिसके साफ कर लेंगे इस तरीके से आपको इन्हें साफ कर लेना है बिलकुल अच्छे से जादा निम्बू लगता भी नहीं है इसमें अब हम एक करेंगे जो पारिकी वाली जगाएं हैं जैसे हात यह ये वाला दर्कान के नीचे वाला हिस्सा इनको हम यह ब्रेश की साश्टा से मलेंगे ताकि यह और अच्छे से साफ हो जाए इस तरीके से आपको करना है इख बिल्कुल यह भी कुछ साफ ब्रेश है जो मैंने लिया है क्योंकि ब्रेश से क्या होगा यह एकदम प्रॉपर तरीके से साफ होएंगे और यह समय भी पादी में नहीं है यह नीबू का रसी है तो उसको भी बैर यह ले रही हूँ इसी तरीके से साफ कर रही हूँ यह देखिए यह देखिए कितने अच्छे से साफ हो चुके हैं यह ब्रश की सायता ब्रश देखिए कित्ता कालक बनता इस मूरती के ऊपर तो यह साफ हो गया है अब इनको हम भी को साफ पारी से दोलेते हैं नहला देते हैं और यह जो पानी है पहले इसे साफ कर लेते हैं तो इनको साफ पारी से दोलेते हैं इस तरीके से बस यह देखिए कितने अच्छे से साफ हो चुके हैं सिव नीम्बू से हमने इनको साफ किया और कोई कैमिकल हमने यूज नहीं करा किसी चीज का भी सिव एक आदे नीम्बू से यह देखी कि इते चबक देए है अगर हम इनको डेली ऐसे हफते में दो बार भी साफ करेंगे क्योंकि नहलाते हैं तो हम डेली ही हैं लेकिन अगर वै अगर आपको यह वीडियो मेरी थोड़ी सी भी हल्फूल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके पताना कि आपको यह वीडियो कैसी लगी है और यह बहुत पांच यह साथ मिनट में यह साफ हो जाती है और अगर डेली हफ्ते में दो बार या जब भी आपको टाइम लगे आप इनको अगर निम्बू से ऐसे साफ करेंगे इनकी मूर्ती को तो यह और चब यह वीडियो मैं आप लोगों के साथ और फिर मिलेंगे आपसे अपनी नेक्स वीडियो के लिए तब तक मेरे लट्डू को पाल जी को बाई बाई बाली ए और फिर मिलेंगे वह आपसे जनवाश्मी पर बाई बाई